जम्मो स्रिनगर नाशनल हाईवे के वाले से अपडेट बताते चलें आज जम्मो स्रिनगर कौम इशारा बंद रहेगी और बंद रहने का आज जो रीजन है या वज़े है वो सिर्फ कौम इशारा के ओपर जो मुरम्मती काम तैय शेडिूल के मताबिक चलता है इसलिए गाडियों को चलने की इजाज़त फिलाल सिर्फ इंटर डिस्ट्रिक जो है वो तो चलती रहेंगी लेकिन नाशनल हाईवे पर जो माल बरदार या मुसाफिर मुसाफिरों से भरी बस से स्रिनगर से जम्मो और जम्मो से स्रिनगर जाती है चोटी गाडियां वो नहीं जाएंगी इस बीच आपको बताएं कि इस शाहरा के उपर एक और अच्छी खबर ये है कि सरकार की तरफ से बनीहाल काजीगुन टरनल को गाडियों के आमदरफ के लिए खोल दिया गया है और मुरमती काम के लिए एक तरफ शाहरा जहां बंद है तो दूसरे तरफ तस्वीरें ये कल की क्योंकि टरनल को कोलने से काफी हद तक राहत मिली है तकरीबन 16 किलोमेटर का जो तवील सफर था या खराब मौसमी सुर्टेहाल के बीच में बहुत परिशानी रहती थी मुसाफरों को इसलिए उस परिशानी को बहुत अद तक मेहपन ट्रांस्पोर्ट की तरफ से और हाइवे अथारिटी नैशनल हाइवे अथारिटी आफ इंडिया हो या मरकजी सरकार की एकदमात हो उसके मुमकिना एकदमात जो उठाएगे उसकी वज़ा से बनिहाल काजीगुन को इस टनल को बगत से पहले ही ओपन करना पड़ा और इसके बाद फौरी तोर पर मरकजी वजीर का बयान भी आया जिनने इसे एक संगे मील करार दिया लिफ्निट गवर्नर मरूज सिना की तरफ से भी इस एकदम की क्यूंकि तैर डेडलाइन से पहले ही इंतिजामे की तरफ से इस टनल को खोल दिया गया लेकिन हालत ऐसी हुई या खराब मौसमी सुर्टेहाल के बीच जो मुलक के अंदर हालत बने कुविट-19 की वज़े से उन हालात ने इजाज़त नहीं दी किसी बड़ी तकरीब की फिलहाल अच्छी कबर ये एक तरफ कि कौमिशारा आज जरूर बंद है लेकिन इसके साथ-साथ हकूमत की तरफ से एक बड़ा एलान या बड़ा फैसला और अपने आपने तारिकी फैसला इसलिए है क्योंकि कौमिशारा के उपर ना सिर्फ साथ हाथ साथ होते हैं हजारों लोगों की जाने खत्म हुई है इस पूरे स्ट्रेच के अंदर अब वो बहुत हद तक हो सकता है कि कम हो जाए चूंकि परिशानी एक दूर हो गई है